Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले hero motocorp के बारे में। इस पर मेरा ये सेकंड वीडियो है और पहला वीडियो कब था और तब क्या प्राइस था और अभी क्या प्राइस है, सब चीज़ें बताऊंगा। और सेकंड टाइम वीडियो बनाने का पर्पज़ भी मैं बताऊंगा कि क्यों वीडियो ला रहा हूँ, ठीक है। आपको वीडियो एंड तक देखना है ताकि पूरे डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिले, ठीक है। और यहाँ पर मैं थोड़ा विकीपीडिया देख दिखा देता हूँ, विकीपीडिया में क्या लिखा है इसके बारे में, ये कंपनी कैसी है, तो थोड़ा बहुत यहाँ से आइडिया ले लो, ठीक है। तो Hero MotoCorp limited formerly Hero Honda नाम से जानी जाती थी पहले, और ये इंडियन मल्टीनेशनल मोटरसाइकिल है एंड स्कूटर मैन्युफैक्चरर है, ठीक है। और हेडक्वार्टर इसका दिल्ली के अंदर है इंडिया में। और the company is largest two wheeler, तो बड़ी है, टू व्हीलर बनाने में सबसे बड़ी कंपनी मैन्युफैक्चरर है इन द वर्ल्ड, ठीक है, दुनिया के अंदर, एंड आल्सो इन इंडिया में भी, where it is it has market share about thirty seven, तो थर्टी सेवन परसेंट का ये मार्केट शेयर है पूरे इसके जो सेल होता है, तो थर्टी सेवन परसेंट तो सिर्फ hero motocorp के ही bikes और स्कूटर जाते हैं, ठीक है, तो सेलिंग में। और यहाँ पर इसका जो अभी प्राइस चल रहा है वो दो हज़ार सात सौ पचहत्तर का चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इसके फाउंडर कौन है, बृजमोहन लाल मुंजाल। तो ये hero motocorp के फाउंडर है जिन्होंने कंपनी बनाई है। और ये कब बनाई है, उन्होंने कब लाई थी, ये 1984 में, 19 जनवरी 1984 में ये कंपनी आई है मार्केट में तब से। और वो जगह का नाम है धरूहेरा। तो यहाँ से ये कंपनी की स्टार्ट हुई थी। और यहाँ पर कुछ सब्सिडरीज वगैरह भी है, तो सारी डिटेल यहाँ पर दिया है। और इसका रेवेन्यू कितना है ये 2021 का यहाँ पर बताया है 4.2 बिलियन है, मतलब 31,517 करोड़ का इसका मार्केट, मार्केट नहीं रेवेन्यू है, ठीक है। तो अभी हम इसका वेबसाइट देखेंगे, वेबसाइट कैसे है, ठीक है। यहाँ ये वेबसाइट इसका hero motocorp का है, जहाँ पर उसके bikes नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो और माइलेज के लिए अच्छा है और लेडीज़ के लिए भी अच्छे अच्छे इनके पास स्कूटी स्कूटीज़ हैं, ठीक है। तो इतने सारे ये चीज़ें इनके पास हैं।
और ये किस तरीके के राइडिंग के लिए है। तो हर टाइप की इनके पास वैरायटीज़ है bikes के अंदर, ठीक है। और ये सारी इमेजेस इन्होंने दिखाई है, ठीक है। तो हर टाइप का है और बाकी इंडियन लोगों की पसंद पे आता है, लेकिन ये इंडिया की कंपनी है तो इंडियन लोगों को अपनी कंपनी, खुद की कंपनी पे भरोसा रखना चाहिए। और ऑलरेडी ये पहले हीरो होंडा के साथ थी, फिर उसके बाद उनका एक्सपीरियंस तो होगा ही हर एक चीज़ का, जापानीज़ कंपनी के साथ इनका और ये था मर्जर था, लेकिन उसके बाद ये अलग होने के बाद ये खुद अकेली हीरो नाम से चला रही है और बहुत अच्छा इसका आज भी मार्केट शेयर है, ठीक है। और बहुत अच्छी गाड़ियाँ है, माइलेज भी अच्छा देती है। तो आप पर है कि आपको क्या करना चाहिए। देखो यहाँ पे नंबर वन पे आता ही है टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर के अंदर थर्टी सेवन साल का एक्सपीरियंस है और यहाँ पे hundred million two wheeler manufacture हुआ है, ओवर हंड्रेड मिलियन और over nine thousand customers touch points है। तो इनके बारे में जो भी है डिटेल यहाँ पर पूरी अवेलेबल है और मैंने इस पर मैं पहले भी वीडियो बनाया था, वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर वो वीडियो है जो मैंने पहले बनाया था नवंबर ट्वेंटी एट को, ठीक है। तो उसके अंदर भी जो डिटेल था उस वो भी मैं आपको दिखा दूंगा और अभी जो डिटेल है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो बढ़ते हैं शेयर की तरफ, तो इसका शेयर देख लेते हैं, शेयर कैसा है। तो यहाँ moneycontrol पे हम इसका शेयर देखने वाले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो ये N S C, B S C, future option हर जगह अवेलेबल है ट्रेडिंग के लिए, जहाँ पर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट तो N S C, B S C पर ही होगा, फ्यूचर और ऑप्शन में तो ट्रेडिंग होती है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं, जो करना है आप इसमें कर सकते हैं। लेकिन ये शेयर देखो अभी का जो भाव चल रहा है इसका दो हज़ार सात सौ चौहत्तर का चल रहा है और ये इसका लो जो था बावन वीक लो दो हज़ार तीन सौ दस का था और तीन हज़ार छः सौ का, छः सौ उनतीस का इसका हाई था, ठीक है। तो वहाँ से ये इतना आ चुका है और अभी बाइंग रेंज में है, फ़िलहाल अभी भी बाइंग रेंज में है, लेकिन कितने टारगेट होगा ये भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और इसमें स्ट्रेंथ और वीकनेसेस की बात करें तो देखो चार स्ट्रेंथ है, नौ वीकनेसेस है, दो अपॉर्चुनिटी है और दो थ्रेट है। और यहाँ पे कंपनी विद लो डेप्ट है, ये भी हम कंप्लीट डिटेल देखेंगे। इस पर डेप्ट कितना है ये भी मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा, वीडियो एंड तक देखो और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करो क्योंकि प्रॉफिट चाहिए तो कंजूसी, कंजूस होके कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो वीकनेसेस नो है इसके अंदर, तो इनसफिशिएंट यूज़ ऑफ कैपिटल बता रहे हैं तो यूज़ जो कैपिटल का यूज़ होना चाहिए, देखो मार्केट कैपिटल इसका कितना इतना है, पचपन हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है, उसका प्रॉपरली यूज़ करके इनको प्रॉफिट और जनरेट करना चाहिए, बट ये नहीं कर रहा है, ऐसा ये बता रहे हैं, ठीक है। अपॉर्चुनिटी की बात करेंगे तो ब्रोकर ने इसके टारगेट अपग्रेड किया है, तो ये सबसे अच्छी बात है कि इसके टारगेट और बढ़ाया है, कि इसका और टारगेट दिया है, तो ये एक अच्छी बात होती है। और यहाँ पे दो थ्रेड भी बताया है कि रिसेंट ब्रोकर डाउनग्रेड रिकमेंडेशन और टारगेट प्राइस, दोनों चीज़ें देखो यहाँ पे बता रहे हैं कि ब्रोकरे ब्रोकर ने टारगेट अपग्रेड किया है और यहाँ पे बता रहे हैं कि डाउनग्रेड किया है। तो जो भी चीज़ें हम आगे देखेंगे क्या है, आ, नीचे अगर टारगेट्स बताए तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। और इसका ओवरव्यू देख लो थोड़ा, तो मार्केट कैपिटल तो हमने देख लिया, डिविडेंड देखो लगभग three point seventeen seven nine, मतलब लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट तो बैंक आपको इंटरेस्ट देती है, लेकिन उससे ज़्यादा थोड़ा बहुत या उसी प्रकार में वही रेंज में पकड़ लो कि आपको यहाँ से भी इंटरेस्ट के वे में ही आपको डिविडेंड मिलेगा वो आपके बैंक अकाउंट में। ये शेयर की डिलीवरी देखो थर्टी सेवन या थर्टी एट परसेंट तक इसकी डिलीवरी उठाई जा रही है। फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है, पी भी तीन पॉइंट फाइव सेवन का आ रहा है, थोड़ा महंगा भी आ रहा है, लेकिन अभी हम देखेंगे क्या है कैसा है इसका असेट का, वो सारी चीज़ें देख के हमको पता चलेगा, ठीक है। जितना एक के आसपास हो उतना अच्छा होता है। पी इक्कीस का आ रहा है सेक्टर पी से, तो थोड़ा सा मतलब सेक्टर पी के आसपास ही है, बट ये फिर भी सेक्टर पी से सस्ता है इसका जो ओवरऑल सेक्टर का है। अर्निंग पर शेयर अच्छा है, ठीक है, अर्निंग जो है पर शेयर के हिसाब से अच्छी है, ठीक है। अभी मैं आपको वो मेरा पुराना वीडियो भी दिखा देता हूँ जहाँ पर इसका प्राइस में, क्योंकि आपको कंपेयरिंग करने के लिए मिल जाएगा। तो ये वो वीडियो है, थोड़ा मैं प्ले कर देता हूँ। और यहाँ पर मैं पूरा डिटेल में वो भी वीडियो बनाया था, जो भी डिटेल है कंप्लीट आप वो भी जाके देख सकते हो, ठीक है। और इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलेंगे और रियल इन्फॉर्मेशन मिलेगी, फेक इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करता, ठीक है। और यहाँ पर देखो जब मैंने बताया था तब का प्राइस था टू फाइव टू नाइन का, टू फाइव टू नाइन का प्राइस था, आज सत्ताईस सौ का प्राइस है। मतलब मैं बता दूं कि ये दस परसेंट तो लगभग बढ़ चुका है, दस परसेंट का ग्रोथ हो चुका है शेयर में। और फिलहाल कितना टाइम उससे भी ज़्यादा हो चुका था, बारह तेरह परसेंट भी हो चुका था, लेकिन ये जो बैड न्यूज़ चल रही है मार्केट में उसकी वजह से थोड़ा अप डाउन अप डाउन होते रहता है, लेकिन ये इसमें से प्रॉफिट होने के चांसेस है। और अभी भी चाहिए तो और भी आगे बढ़ सकता है, क्योंकि मैं होल्डिंग करता हूँ तो कितने टारगेट के लिए करता हूँ ये आपको पता होगा। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर हो गए या सब्सक्राइबर हो गए तो आपको ये चीज़ पता होगी, ठीक है। नए हैं तो उनको मैं आगे बता दूंगा कि कितने और टारगेट्स इसमें आ सकते हैं, ठीक है। सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और यहाँ पर देखो तभी पाँच स्ट्रेंथ था, दस वीकनेसेस से दो अपॉर्चुनिटी था, एक आ, ये था। यहाँ पर भी सेम चीज़ है, एक थ्रेट था। और तभी पचास हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल था, तो पाँच हज़ार करोड़ देखो कैसा तुरंत बढ़ गया एक दो ढाई महीने में, क्योंकि प्राइस बढ़ जाता है तो मार्केट कैपिटल भी बढ़ जाता है, ठीक है। तभी चार परसेंट का डिविडेंड दे रहा था, अभी थोड़ा कम, क्योंकि प्राइस जैसे जैसे बढ़ेगा तो डिविडेंड यील्ड भी कम दिखाई देगा, तो ये भी होता है, ये फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके का ये उसने परफॉर्म किया है। और यहाँ पर मैंने प्राइस भी दिखा दिया, जब मैंने प्राइस बताया था तो ढाई हज़ार के आसपास था, और अभी जो प्राइस चल रहा है वो लगभग सत्ताईस सौ का चल रहा है, सत्ताईस सौ चौहत्तर का, ठीक है। तो वहाँ से two two thousand seven hundred seventy four का जो हुआ है प्राइस, और भी कितना जा सकता है वो देखेंगे हम, ठीक है, आगे। और यहाँ पे प्राइस आपको एडवांस चार्ट दिखा देता हूँ, तो इसके चार्ट कैसे क्या बता रहे हैं। तो यहाँ पर तीन महीने का चार्ट देखो अप एंड डाउन का आ रहा है, बट ये दो तीन महीने के अंदर ही जब मैंने बताया था तब ये इसका जब प्राइस था नवंबर में बताया था तो तेईस पच्चीस सौ के भाव पे बता दिया था मैंने नवंबर में, ठीक है। ये वीडियो का डेट मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पर जो डेट है छब्बीस नवंबर का है, यहाँ पर डेट देख लो आप, क्योंकि जो रिकॉर्डिंग डेट है वो अलग होता है और जो अपलोड किया हुआ डेट है होता है अलग होता है, क्योंकि रिकॉर्डिंग डेट नहीं, ये शायद फ्राइडे का दिन में अगर मैं ये वीडियो बनाता रहूँगा या फ्राइडे का प्राइस होगा और संडे को वीडियो बनाऊँगा तो उसका वो प्राइस दिखेगा, क्योंकि सैटरडे संडे तो मार्केट होता नहीं इस वजह से, ठीक है। तो 26 नवंबर का जो प्राइस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। 26 नवंबर का यहाँ पे प्राइस है और वहाँ से ये शेयर यहाँ पर ये 26 नवंबर को जो प्राइस था देखो लगभग ढाई हज़ार था, और मैंने पच्चीस सौ उनतीस मतलब दो हज़ार पाँच सौ उनतीस पे बताया था, तो वहाँ से ये शेयर ने डाउन से थोड़ा वही रेंज में भी रहा, ठीक है। फिर वहाँ से देखो टू फाइव फोर थ्री भी गया था, फिर वहाँ से फिर थोड़ा डाउन आया। तो यहाँ पर भी मैं फिर भी बाइंग करते रहता हूँ, क्योंकि मुझे तो आदत है, क्योंकि मैं स्विंग करता हूँ, इस वजह से मैं जब भी जब भी ऐसे मौके मिलते तो और बाई कर लेता हूँ, मेरे को बहुत अच्छा लगता है। जितना शेयर नीचे गिरे उतना खरीदो। तो ख़रीदा देखो, इसके बाद देखो शेयर ने अच्छा खासा मूवमेंट दिखाया है और यहाँ तक ही इसने हाई दिया था, और ये अट्ठाईस दो हज़ार आठ सौ चौंसठ का है, two thousand eight hundred sixty four का इसने हाई दिया। फिर उसके बाद ये थोड़ा सा डाउन आया, ठीक है। तो ऑलरेडी मार्केट ख़राब चलते हुए भी इसने अच्छा खासा टू एट सेवन टू का भी दिया इसने, two thousand eight hundred seventy two का इसने हाई दिया, फिर वहाँ से ये थोड़ा डाउन आया, ठीक है। बट फिर भी इसमें और भी है चांसेस और बढ़ने के, और दस बारह परसेंट पंद्रह परसेंट बढ़ने के और चांसेस मुझे नज़र आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये देख लो, ये जो प्राइस है टू सेवन फाइव टू का लो से इसने छः महीने में ये प्राइस आया है इसका लो। और यहाँ पे दो बार डिविडेंड दिया है कंपनी ने, दस रुपये का भी दिया है और पच्चीस रुपये, टोटल पैंतीस रुपये का डिविडेंड दिया था कंपनी ने एक साल के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका हाई से इतना गिरा, ये लो तभी इतना था थ्री फोर नाइन फोर और हाई था थ्री सिक्स टू नाइन। तो वहाँ से ये शेयर देखो कंटिन्यूसली गिरता है और डाउन ट्रेंड में ही नज़र आ रहा था। लेकिन यहाँ पर हमने बाई किया है नवंबर दिसंबर में, क्योंकि ये अभी तो अप साइड जाए करके, ठीक है। तो सही टाइम पे ख़रीदा हुआ है शेयर। और यहाँ पर इसकी बात करेंगे तो देखो पाँच साल के अंदर कंपनी का प्राइस तभी था तो थ्री थाउजेंड के आसपास का प्राइस था इसका। फिर उसके बाद इसने अच्छा खासा हाई मारा था, चार फोर थाउजेंड तक गया था। फिर फोर थाउजेंड के बाद देखो कंपनी का प्राइस कितना गिरते आया शेयर का प्राइस। तो और ये तो मार्च में तो लोगों को पता ही होगा कि सबकी हालत ख़राब हो गई थी। तो ये चौदह सौ का हो गया था शेयर, चार हज़ार का चौदह सौ हो गया था। तो वो टाइम पे जिसने बाई किया उनको देखो फिर क्या फ़ायदा हुआ, तो उनको तीन हज़ार छः सौ मिल गया, चौदह सौ के बदले तीन हज़ार छः सौ पर शेयर के हिसाब से मिल गया। फिर उसके बाद थोड़ा डाउन आया, लेकिन देखो यहाँ पर भी अप आया था, फिर डाउन आया था, फिर अप आता है थोड़ा, तो ये वो चलते रहता है। लेकिन सही प्राइस पे सही टाइम पे निकलना चाहिए। तो यहाँ पे जो निकला वो बच गया, नहीं तो यहाँ पे ये लो देखने मिलती है उसको भी, ठीक है। और अगर मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में देखो शेयर किस तरीके से परफॉर्म कर रहा था। तो यहाँ पर दो सौ तेरह का लो से ये शेयर जा रहा है और ये बीस बाईस साल का दो हज़ार के टाइम का ये प्राइस है। और यहाँ पे सौ डेढ़ सौ का भी प्राइस यहाँ पे नज़र आ रहा था, वन सिक्सटी डेढ़ सौ। तो देखो डेढ़ सौ रुपये वन फोर्टी नाइन भी यहाँ पे नज़र आया था, one forty one thirty nine, एक सौ पंद्रह भी यहाँ पे नज़र आ रहा है। देखो यहाँ पर मुझे एक सौ पंद्रह लो भी नज़र आ रहा है। तो सौ रुपये तक ये शेयर था कभी दो हज़ार के टाइम पे। सौ रुपये का शेयर अभी ढाई हज़ार वगैरह हो गया है और तीन हज़ार चार हज़ार भी हो गया था। तो ये बहुत अच्छा रिटर्न माना जाता है। तो इसी तरीके का शेयर में बाइंग करना चाहिए, ठीक है, और उससे बहुत आगे जाके बेनिफिट भी होते हैं। अभी यहाँ पर हम इसका प्राइस एंड वॉल्यूम देखेंगे, इसने रिटर्न किस तरीके से दिए तीन साल के अंदर। एक एक हफ्ते में दो परसेंट का, एक महीने में तीन परसेंट का, तीन महीने में साढ़े तीन परसेंट का, वाई टी डी यानी जनवरी से अभी तक इसने बारह साढ़े बारह परसेंट का, और एक साल वाले को तो लॉस दिया है, एक साल से इन्वेस्टमेंट है जिसका उनको ट्वेंटी वन परसेंट का लॉस दिया है, और तीन साल वाले को तीन साढ़े तीन परसेंट का प्रॉफिट दिया है। और यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट का कुछ यहाँ पे न्यूज़ है, सत्रह फरवरी को आया, Munjal family row over Hero trademark. तो ट्रेडमार्क के ऊपर कुछ न्यूज़ है।
ठीक है, तो वो आप अंदर जाके पूरा पढ़ लोगे तो भी आपको और डिटेल पता चल जाएगी, लेकिन नॉर्मली इतना कोई टेंशन वाली बात तो नहीं होगी, नहीं तो शेयर ज़बरदस्त और गिर जाता, ठीक है। और डिटेल चाहिए क्योंकि नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, हर एक डिटेल में आपको कंप्लीट बताते रहो, पढ़ के बताओ तो उसमें टाइम चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कुछ जो भी इम्पोर्टेंट है वो चीज़ें मैं बता देता हूँ। देखो यहाँ पे टारगेट दिए थे सत्रह फरवरी को, देखो ये न्यूज़ अगर ख़राब है तो यहाँ पर ये नहीं देना चाहिए। तो टारगेट्स देखो सत्रह फरवरी को ही टारगेट यहाँ पे दिया गया है three seven eight three eight का इसका टारगेट जाएगा, ऐसा ये बता रहा है हरि अरिहंत कैपिटल, ठीक है। और यहाँ पे होल्ड करो बोल रहा है आईसीआईसीआई वाले तीन हज़ार के टारगेट के लिए, तो ये तीन हज़ार, ये पंद्रह फरवरी का है न्यूज़। तो टारगेट्स तो आ रहे हैं, टारगेट कोई ख़राब नहीं है। और सिक्सटी परसेंट के लोगों का कहना है कि बाय करो इसको। और यहाँ पर भी ये देखो दोनों टारगेट्स यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है। रिकमेंडेशन प्राइस अभी का बता रहा हूँ, मैंने तो इनके पहले बता दिया था। आईसीआईसीआई ने भी अभी देखो सत्ताईस को सत्ताईस सौ का प्राइस था तब बता, मैंने ढाई हज़ार के टाइम पे बता दिया, ठीक है। और यहाँ पर अभी हम नीचे इसका थोड़ा फाइनेंशियल देखेंगे, तो यहाँ पे फाइनेंशियल किस तरीके के वो चार्ट वाइज देखेंगे। तो देखो यहाँ पे रेवेन्यू दिख रहा है वो 2017 में अट्ठाईस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था, और यहाँ पे बत्तीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू, फिर थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू, और ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू या थर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर लगभग एक ही रेंज नज़र आ रही है, कोई इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है। अट्ठाईस उनतीस तीस के ही रेंज में थर्टी थ्री मतलब उतना ही है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है। सेम चीज़ प्रॉफिट की भी है, तो प्रॉफिट में भी इतना इस तरीके का ग्रो ग्रोथ नहीं दिख रहा है, ऐसे ये अप डाउन अप डाउन नज़र आ रहा है। तो स्टेबल है थोड़ा प्रॉफिट एंड रिवेन्यू, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम शेयर होल्डिंग की बात करेंगे तो देखो सबसे ज़्यादा शेयर होल्डिंग प्रमोटर का है, उसके बाद यहाँ पर एफ I S का है, फिर यहाँ पर डी I S का है, और यहाँ पर पब्लिक का है, ठीक है। तो एफ I S promoter का यहाँ पर thirty four point seven five ही है जो इसके प्रमोटर है, ठीक है। मालिक इसके अंदर ही आते हैं, फाउंडर सारे सभी इसमें ही आते हैं। तो उसका उन, उनके पास समझ लो ओनली thirty four thirty five percent ही शेयर्स है। और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा देखो एफ I ने ले लिया है, तो फॉरेन के लोगों ने इसमें ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट करके रखा है और शेयर होल्ड करके रखे, दबोच के रखे, पकड़ के रखे, टाइटली होल्ड किए हैं, ठीक है, छोड़ रहे नहीं है।
और यहाँ पर डी ने भी बहुत, देखो इन पर आप भरोसा करके चल सकते हो। एफ आई और डी है ना, इनको सब चीज़ें पता होती है, तो सबसे ज़्यादा इनके पास ही शेयर है। पब्लिक को देखो कम मिले हैं, तो पब्लिक में से मेरे पास भी ये शेयर है, ठीक है। और मैंने भी मेरे portfolio की सबसे ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट किया है। portfolio में से सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मेरा यही शेयर में आ रहा है। बाकी इसमें मेरे कम कम इन्वेस्टमेंट होते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट एक ही ये शेयर में हो गया है। और फ़िलहाल ये क्योंकि अच्छा शेयर है और सारी चीज़ें देखने के बाद, क्योंकि लॉन्ग टर्म में के लिए भी बहुत अच्छा शेयर है। लॉन्ग टर्म भी करोगे क्योंकि अभी जो प्राइस मिल रहा है वो वो प्राइस शायद आगे फ्यूचर में ना मिले। और म्यूचुअल फंड स्कीम ने थर्टी थ्री म्यूचुअल फंड है जिन्होंने इसमें पैसा लगाया है और एक म्यूचुअल फंड रिसेंटली बढ़ा हुआ है। एफ I S देखो सेवन टू नाइन थे, उसमें से कुछ लोगों ने बेचा है ऑलरेडी, अभी बेचने का थोड़ा ये चल रहा है, ठीक है। कुछ ना कुछ बैड न्यूज़ वगैरह चल रही है, तो उस वजह से शेयर के बारे में और ओवरऑल मार्केट के बारे में बैड न्यूज़ है, ठीक है। बहुत सारे प्रॉब्लम से सिचुएशन चल रही है ग्लोबली और आ, हर एक चीज़ जो फाइनेंशियली जो भी चल रहा है यहाँ पर, उसकी वजह से, तो ये प्रॉब्लम की वजह से बहुत लोग, कुछ लोग बेच देते, तो फॉरेन के इन्वेस्टर या एफ आई वाले सेलिंग करना चालू कर देते, तो उसमें से समझ लो कि थर्टी नाइन लोग चले गए, लेकिन seven two seven two nine है और यहाँ पर थर्टी थ्री म्यूचुअल फंड है। तो क्वांटिटी वैसे तो क्वांटिटीज़ में ज़्यादा ही है उनके पास शेयर्स, ठीक है। और यहाँ पर जो भी डिटेल है मैंने कंप्लीट बता दिया है, moneycontrol इसके बारे में क्या बता रहा है, ठीक है। अभी मैं आपको इसके फाइनेंशियल दिखाता हूँ, फाइनेंशियल कैसे है, उससे उसके बाद आपको और डिटेल थोड़ी पता चलेगी। थोड़ा डिटेल में हम इसके फाइनेंशियल देखते हैं। तो यहाँ पर हम स्क्रीनर पे इसका फाइनेंशियल देखने वाले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका पूरा डिटेल यहाँ पर अवेलेबल होता है। बट मैं पहले सबसे पहले प्रॉज एंड कॉन से स्टार्ट करूँगा, जो पॉजिटिव नेगेटिव जो भी चीज़ें इसमें यहाँ पे बताई होती है। तो company is almost debt free, यानी होता है कि कंपनी पे कर्जा कम है या कंपनी का कर्जा जीरो हो गया है। तो ये भी हम नीचे जाके देखेंगे इसमें कर्जा कितना है, ठीक है। और stock is providing good dividend, dividend बहुत अच्छा देती है कंपनी, तो हमने देख लिया डिविडेंड यील्ड कितना है। और company has a good return on equity, तो रिटर्न ऑन इक्विटी भी बहुत अच्छा है इसका, ठीक है। और ट्रैक रिकॉर्ड तीन साल के हिसाब से इसमें बाईस परसेंट का ये रिटर्न ऑन इक्विटी दे रहा है, तो बहुत अच्छा है। और company has been maintaining a healthy dividend pay out, तो ये डिविडेंड पे आउट भी बहुत कंपनी का अच्छा है, तो ये भी बहुत अच्छी बात होती है। और यहाँ पे एक नेगेटिव चीज़ बताइए, the company has deliver poor sales growth. तो सेल्स ग्रोथ तो आपने देखा ही, मैंने moneycontrol पे थोड़ा दिखा दिया कि सेल्स एक स्टेबल चीज़ लग रही है, ज़्यादा कोई अप एंड डाउन नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर ये वन पॉइंट सेवन ज़ीरो का ये ग्रोथ है पाँच साल का, तो इतना कोई ख़ास ग्रोथ है नहीं है कंपनी में, ठीक है।
अभी यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स देख लेते हैं तो क्वार्टरली रिजल्ट्स देखो दो हज़ार उन्नीस मार्च 2019 से है तो seven thousand nine hundred fifty three crore मार्च के क्वार्टर में किया था, ठीक है। और अभी आठ हज़ार तेरह का कर रही है, मतलब क्वार्टर में कोई इतना दो तीन साल में या दो ढाई साल में इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। एक्सपेंसेस देखो कंपनी का कितना हो रहा था, छः हज़ार आठ सौ का एक्सपेंस करती थी या और अभी कितना सात हज़ार का एक्सपेंस कर रही है, सात हज़ार करोड़ का। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक हज़ार करोड़ बच रहा था, अभी नाइन एटी थ्री, तभी चौदह परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन बच रहा था, अभी बारह परसेंट का बच रहा है। और अदर इनकम वन नाइन्टी थ्री करोड़ का था, अभी एक सौ चालीस करोड़ हुआ है। इंटरेस्ट अभी ग्यारह करोड़ पे कर रही थी, अभी तेरह करोड़ पे कर रही है, ठीक है। नेट प्रॉफिट सेवन सेवन वन है, मतलब सात सौ सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन करोड़ का नेट प्रॉफिट बच रहा है, अभी सात सौ चार करोड़ का है, सेवन ज़ीरो फोर करोड़ का, ठीक है। तो फ़िलहाल नेट प्रॉफिट मतलब लगभग एक ही रेंज में, कोई इतना ज़्यादा फ़र्क तो पड़ा नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस देखो 2014 से ये बता रहा है, तो 2014 से जो डेटा आ रहा है वो हम देखेंगे। तो देखो पच्चीस हज़ार करोड़ का ये आ, सेल कर रही थी और अभी तीस हज़ार करोड़ का कर रही है, ठीक है। और इक्कीस हज़ार करोड़ का यहाँ तभी एक्सपेंसेस था, अभी सत्ताईस हज़ार करोड़ का है। तभी दो हज़ार चौदह में ये तीन हज़ार पाँच सौ fifty three three thousand five hundred fifty three crore का इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट था और अभी तीन हज़ार छः सौ सत्रह करोड़ का अभी ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। सेम चीज़ लग रही है, चौदह परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, अभी बारह परसेंट का है। तो ये रेंज एक ही है, तो प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम बच रहा है ऐसा दिख रहा है यहाँ पर। इंटरेस्ट बारह करोड़ का पहले पे कर रही थी, अभी फिफ्टी थ्री करोड़ का, तो इंटरेस्ट बढ़ गया है, यानी थोड़ा बहुत कर्जा बढ़ गया होगा, ठीक है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो दो हज़ार करोड़ का यहाँ तभी कंपनी प्रॉफिट कर रही थी, अभी ढाई हज़ार करोड़ का कर रही है, तो थोड़ा बहुत वही रेंज है। बैलेंस शीट की बात करेंगे तो देखो 2014 से अभी तक का इसका बैलेंस शीट देख लो, आ, तो कितना ये यहाँ पर देख लो। बोरोइंग इसमें 284 का, मतलब कर्जा इतना था 284 करोड़ का 2014 में, अभी 617 करोड़ का कर्जा यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर बताया है कि ऑलमोस्ट डे फ्री, लेकिन फिर भी कर्जा है, लेकिन और रिसेंट रिजल्ट आए रहेंगे तो उसमें अगर यहाँ पर वो डेटा अपडेट हो जाता है तो यहाँ पर पता चलेगा कि कुछ कर्जा कम हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस हिसाब से जो भी बैलेंस शीट यहाँ पर दिखाई मैंने आपको वो बता दिया है, और यहाँ पर जो जो इम्पोर्टेंट है वो सारी चीज़ें मैंने बता दी है। अभी मैं इस पर फाइनल ओवरव्यू देखूँ दिखाऊंगा, उस पर क्या मेरा व्यू है, क्या कॉल है, वो मैं आपको फाइनल बताऊंगा, ठीक है। तो देखते हैं इसका फाइनल ओवरव्यू।
तो यहाँ हम इसका अभी फाइनल ओवरव्यू देखने वाले टिकर टेप पे। तो टिकर टेप इसके बारे में पहले क्या बता रहा है वो देख लेते हैं। तो टिकर टेप देखो बता रहा है कि इसमें पाँचों पॉइंट पॉजिटिव है, ग्रीन है। तो चेकलिस्ट में, इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में ये सभी इसमें टिक आ रहा है, मतलब ग्रीन आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात होती है। इंट्रिंसिक वैल्यू आज भी ये सस्ता भाव पे मिल रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। Return on equity versus FD बहुत अच्छा है, एफडी से बेटर रिटर्न दे रहा है ये। डिविडेंड रिटर्न भी बहुत अच्छे दे रहे हैं। एंट्री पॉइंट अभी भी गुड है इसको, और ओवरबॉट जोन में नहीं पहुंचा है तो अभी भी इसमें एंट्री करके चल सकते हैं। रेड फ्लैग तो नहीं है, कंपनी डूबने के चांसेस नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर इसका प्राइस चार्ट देख लेते हैं, तो इसने रिटर्न्स किस तरीके से दिए, तो वन वीक में साढ़े तीन परसेंट का दिया है और यहाँ पे एक महीने में दो ढाई परसेंट का रिटर्न दिया है। एक साल वालों को अठारह परसेंट का इसने लॉस दिया है और पाँच साल वालों को दस परसेंट का लॉस दिया है। हाँ, यहाँ पे मैक्स वालों को इसने ग्यारह सौ परसेंट का प्रॉफिट दिया है, ठीक है। तो ग्यारह सौ परसेंट का प्रॉफिट एक सौ पंद्रह का लो था, लेकिन अगर यहाँ पर प्राइस होता तो और भी ज़्यादा आपका प्रॉफिट हो सकता था, या चार हज़ार का प्राइस पे ये और भी ज़्यादा हो सकता था, ठीक है। क्योंकि वहाँ से भी ये गिरा है और ये रेंज में है, इसलिए प्रॉफिट थोड़ा कम या नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी बीस बाईस साल में इसने बहुत अच्छे रिटर्न दिए हुए, ठीक है। और, और भी आगे दे सकते हैं, जैसे इसके रिजल्ट्स होंगे तो उस पर आपको मिल सकते हैं, तो इसीलिए एफडी से बेटर रिटर्न इसको बोला गया है। और यहाँ पर इसने एसआईपी करने वालों को तो लॉस ही करा था, पाँच साढ़े पाँच परसेंट का लॉस होता पाँच साल के अंदर। और ये निफ्टी से वोला कम वोलाटाइल है, तो ये लो रिस्क यहाँ पे बता रहे हैं। और ये लार्ज कैप में आती है कंपनी, ऑलरेडी पचपन हज़ार करोड़ की कंपनी लार्ज कैप को में ही गिना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा यही कहना रहेगा, तो ये कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। और एक इसमें और एक जो न्यूज़ है लेटेस्ट है वो भी बताना है आपको, ठीक है, जो रिसेंट इवेंट है तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जो अनाउंसमेंट रिलीज़ हुई है तो वो डिटेल में आपको दे देता हूँ, ठीक है। तो ऑल इवेंट्स में यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, ऑल इवेंट्स दिखा देता हूँ, तो कंपनी में क्या इवेंट्स आने वाला है तो वो डिटेल यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर डिविडेंड का डिटेल, डिटेल है, ये देखो, ये है वो डिविडेंड का अपकमिंग डिविडेंड, कैश डिविडेंड मिलने वाला है इंटरिम सिक्सटी रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड मिलने वाला है। और ये कल का दिन का डेट है, ठीक है, कल का दिन में जिसके पास होगा शेयर उनको मिलेगा और जिसके पास नहीं है शेयर उनको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये 21 फरवरी का ये डेट है, तो वो डेट में जिसके पास शेयर है उनको ये चीज़ मिल जाएगी। कल भी लेते हो तभी भी मिल सकता है, लेकिन वो दिखना चाहिए कल के डेट में। तो इस तरीके का न्यूज़ भी होता है, बट वो डिलीवरी में होना चाहिए। ठीक है, 21-22 परसेंट, बट दो दिन तो लगते हैं डिलीवरी में आने के लिए, अकाउंट में आने के लिए। तो इस वजह से ये शेयर में और मूवमेंट आ सकता है। ये लोगों का कहना भी होता है कि कोई न्यूज़ होती है डिविडेंड के लिए लोग इन्वेस्टमेंट कर देते हैं और डिविडेंड के बाद थोड़ा बहुत शेयर में अप एंड डाउन आते ही है। ठीक है, तो डिविडेंड लेने के लिए कुछ लोग घुसते भी है, उसके बाद डिविडेंड लेने के बाद बेच भी देते हैं, तो थोड़ा बहुत मूवमेंट आने के चांसेस है। इस वजह से भी ये शेयर को मैं कवर कर रहा हूँ, क्योंकि जो भी डिटेल यहाँ पे अवेलेबल है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ठीक है, और शेयर परफॉर्म करेंगे और ऑलरेडी मैं मेरे portfolio के ही शेयर बताता हूँ, जा दूसरे शेयर्स नहीं बताता जी, क्योंकि ऑलरेडी मैं प्रॉफिट करूँ तो ही आप प्रॉफिट करोगे, मैं ही प्रॉफिट ना कर पाऊँ तो आप भी प्रॉफिट नहीं करोगे। और ऑलरेडी मैं खुद प्रॉफिटेबल ट्रेडर हूँ, स्विंग ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट होता ही है और मैं कर भी रहा हूँ और वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपकी मर्ज़ी, आपको जो ट्रेडिंग स्टाइल अच्छा लगता है आप कर सकते हो, लेकिन जहाँ पैसा बनता है वो चीज़ मैं बता रहा हूँ। और स्विंग करो या लॉन्ग टर्म करो, प्रॉफिट अच्छा खासा बनता है। और सबसे ज़्यादा लॉन्ग टर्म वालों ने ही पैसा कमाया, तो लॉन्ग टर्म में भी करो, बट अच्छे शेयर हो, प्रॉफिटेबिलिटी देखते रहो और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मैं तो हूँ, मैं तो आपको बताने के लिए, ऑलवेज गाइड करने के लिए यहाँ पर बैठा ही हूँ, रेडी हूँ। ठीक है, तो thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.